स्वागत है आपका University Circle में और हम इस वक्त हम मौजूद हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के विमेंस कॉलेज में और यहाँ पर विमेंस कॉलेज के स्टूडेंट यूनियन के चुनाव चल रहे हैं। हम आपको बताएं कि 2013 में विमेंस कॉलेज की जो स्टूडेंट यूनियन थी उसको यूनिवर्सिटी की मेन स्टूडेंट यूनियन से अलग किया गया था और अब यहाँ का पूरा जो चुनाव प्रोसीजर होता है वो यूनिवर्सिटी की मेन स्टूडेंट यूनियन से अलग होता है। हमारे साथ यहाँ पर कुछ CANDIDATE मौजूद हैं, आइए उनसे जानते हैं कि यहाँ पर विमेंस कॉलेज के क्या इश्यूज़ हैं और वो किस तरह इस पर काम करेंगी। सबसे पहले स्वागत है आपका University Circle में। आप अपना नाम और अपना पद बता दीजिए।
शुक्रिया। मेरा नाम जवेरिया बानो है। मैं BA final year women's college की तालिबा हूँ और मैं सेक्रेटरीशिप के लिए कॉन्टेस्ट कर रही हूँ।
आपके क्या मुद्दे हैं, किन बड़े पांच मुद्दों पे आप जाकर चुनाव लड़ रही हैं?
मेरा पर्सनली कोई एजेंडा नहीं इलेक्शन कंटेस्ट करने का। जो आ, हमारे तालिबा का जो इश्यूज़ होते हैं उनको सॉल्व करना मेरा मेन मोटिव है इलेक्शन को लेकर के। तो हमें जो चीज़ें नज़र आती हैं, कमियां जो हमें नज़र आती हैं वो एडमिनिस्ट्रेशन में आती हैं। विमेंस कॉलेज का जो फ़ंड होता है यूनियन का, उसको लेकर के हमें बहुत बड़ी कमी नज़र आई है। इलेक्ट्रिसिटी को लेकर के हमें बहुत बड़ी कमी नज़र आई है और कॉलेज की जो क्लासेस होती हैं, एकेडमिक परफॉर्मेंस को लेकर के हमें बहुत बड़ी कमियां नज़र आई हैं। तो उन सबको लेकर के हम मैंने डिसाइड किया है कि मैं इलेक्शन कॉन्टेस्ट करूंगी और इंशाअल्लाह वो सारी कमियां दूर कर सकूं।
अच्छा, विमेंस कॉलेज की जब हम बात करते हैं तो लास्ट टाइम भी हम एक बड़ी कंट्रोवर्सी देख रहे थे कि यहाँ पर टाइमिंग का इशू है कि यहाँ पर टाइम एक तो हफ्ते में एक बार आउटिंग होती है और जो टाइम होता है वो साढ़े छः बजे होता है। तो नबा नसीम जो आपकी प्रेसिडेंट थी लास्ट ईयर, उन्होंने इस चीज़ को काफ़ी हाईलाइट किया था। आप इस पर क्या करेंगे?
देखिए, पहले हमें सिर्फ संडे में आउटिंग मिलती थी टेन टू फाइव, बट अब हमको Wednesday, Thursday and Friday and Sunday outing मिलती है।
हम्म हम्म
तो इसमें हम टाइमिंग एक्सटेंड कराने की कोशिश, पूरी पूरी कोशिश करेंगे और मैं अकेली कुछ नहीं कर सकती हूँ। मेरे लिए, मेरे साथ पूरा विमेंस कॉलेज एक्टिविज्म होगा, स्टूडेंट एक्टिविज्म के थ्रू हम ये काम करेंगे और हम टाइमिंग एक्सटेंड कराएंगे।
हम्म। अच्छा, दूसरा विमेंस कॉलेज के अंदर क्या क्या फैसिल क्या उतनी फैसिलिटीज़ हैं लड़कियों के लिए कि वो बाहर ना जाएं, यहीं से सारा काम हो जाए उनका, उस तरह की चीज़ें?
कहीं ना कहीं हद तक ऐसा तो नहीं है कि सारी फैसिलिटीज़ हैं, लेकिन काफ़ी फैसिलिटीज़ हमें अंदर दी जाती है और बहुत सारी चीज़ें, बहुत कमियां हैं जो नज़र आती हैं।
हम्म हम्म
हम पूरी पूरी कोशिश ये करेंगे कि वो सारी चीज़ें हम अंदर अवेलेबल कराई जाए, लेकिन ये चीज़, ये बात सच है कि हमें वो सारी चीज़ें अंदर नहीं मिल सकती हैं जो बाहर मिल रही हैं।
हम्म। अच्छा, एक आखिरी सवाल, एएमयू की जो लड़कियां हैं जो यहाँ पर स्टूडेंट्स आती हैं पढ़ने, उनका एक परसेप्शन बाहर ऐसा बना हुआ है कि वो बोलती नहीं है या फिर वो मेन स्पेस में, जैसे यूनिवर्सिटी की मेन स्पेसेस है, वहाँ पर आकर बोल नहीं पाती हैं, डिस्क्रिमिनेशन है यहाँ पर, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है, उस चीज़ को लेकर आपका क्या ख्याल है?
देखिए, हमारे विमेंस कॉलेज में क्या होता है, इवेंट्स नहीं होते हैं। इवेंट्स ना होने की वजह आती है फंड।
विमेंस कॉलेज स्टूडेंट यूनियन का जो फंड मिलता है वो पूरा नहीं मिल पाता है और बहुत शर्म की बात है कि लास्ट टाइम हमारा बजट पास ही नहीं हुआ था।
हम्म हम्म
तो इस बार पूरा पूरा बजट पास होगा, स्टूडेंट एक्टिविज्म के थ्रू पास होगा और सारे इवेंट्स होंगे।
हम्म
तो यहाँ पे जो है डिबेट वगैरह कराई जाएगी, इवेंट्स होंगे, सेमिनार्स होंगे, वर्कशॉप्स होंगी। तो हमारे यहाँ की लड़कियाँ बाहर जा कर के बोलेंगी और कहीं ना कहीं जो लोगों ने मेंटालिटी बनाई हुई है कि विमेंस कॉलेज की लड़कियाँ कुछ नहीं कर सकती हैं या नहीं बोल सकती हैं, मैं उन लोगों के लिए ये बात कहना चाहूँगी, वो बहुत अच्छे से जान ले, अगर जब वुमेंस कॉलेज की तालिबा अपनी आवाज़ उठाएंगी तो ये आवाज़ पूरे अलीगढ़ में नहीं, पूरे यूपी में नहीं, बल्कि पूरे हिंदुस्तान में, पूरे जहान में गूंजेंगी।
हम्म। बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। आ, मैं आपसे बात करना चाहूँगी, आप कैबिनेट के पद पर लड़ रही हैं, आपका नाम?
शुक्रिया।
मेरा नाम सना हबीब है, कैबिनेट के लिए आ रही हूँ, बीए फाइनल ईयर से हूँ, साइकोलॉजी मेरा मेन है।
आपके बड़े पांच मुद्दे क्या हैं?
मुद्दे तो बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ मुद्दे हैं जिस पे इंशाल्लाह हम लोग को काम करना है और सब मिलके काम करेंगे। पहला मुद्दा तो बेसिकली यही है कि यहाँ कुछ इवेंट्स वगैरह की कुछ फैसिलिटी नहीं है, यहाँ नहीं होते हैं इवेंट्स वगैरह इतने, ऐसे कुछ मतलब प्लेसमेंट का कुछ नहीं है यहाँ पे, डेवलपमेंट उसको करवाना है इंशाल्लाह, यहाँ पे काम उस पर वर्क करना है। और भी बहुत सारे हैं, इंशाल्लाह मिल के काम करेंगे तो वो सॉल्व हो ही हम लोगों का।
अच्छा, आप एज ए कैबिनेट लड़ रही हैं, तो अगर आप कैबिनेट के पद पर जीत जाती हैं तो विमेंस कॉलेज के स्टूडेंट्स को आपसे क्या फ़ायदा मिलेगा?
मेरा फ़ायदा यही होगा कि वो लोग मुझको प्रेशराइज़ करेंगे किसी भी काम के लिए, तो मैं अपनी पूरी जो हमारे चेयर पर्सन चेयर सीट्स होंगे, प्रेसिडेंट साहिबा, सेक्रेटरी, उनको प्रेशराइज़ करेंगे आप ये काम करिए, तो हम प्रेशराइज़ करेंगे।
हम्म हम्म
हमारा यही काम बेसिकली प्रेशराइज़ करने का, और डिसीजन मेकिंग भी हमारे ऊपर ही है, तो वो हम सब मिलकर काम करेंगे तो इंशाल्लाह हम उनकी उम्मीदों पे खरे उतरेंगे।
हम्म।
यही सब है।
अच्छा, एएमयू में विमेंस कॉलेज अलग है, बॉयज़ और विमेंस का एक अलग से जो स्पेस क्रिएट किया गया है, उसको लेकर आपकी क्या राय है?
जी
ये कहाँ तक सही है? और आज का जो हिंदुस्तान, हम मॉडर्न हिंदुस्तान देख रहे हैं, उसमें इसकी ज़रूरत नहीं है कि कोएड एजुकेशन यहाँ पर हो?
नहीं, एज सच यहाँ कोई ठीक है, हम लोग का इतना मिक्सअप नहीं होता है, बॉयज़ एंड गर्ल्स हम लोग साथ में नहीं पढ़ रहे हैं, ऐसा कुछ खास इशू नहीं है कि। और मास्टर्स में इंशाल्लाह हम लोग तो कंबाइन पढ़ेंगे ही, लेकिन ये भी एक एक्सपीरियंस है हम लोगों का कि हम लोग यहाँ गर्ल्स एक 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 इन्वायरमेंट में हम लोग एडजस्ट हो रहे हैं कि कैसे एडजस्ट होना है, और आगे हम लोग को मास्टर में इंशाल्लाह वो तो हम लोग को बॉयज़ मिलेंगे ही, हम लोग कंबाइन उन लोगों को ज्वाइन करेंगे, वहाँ का भी इन्वायरमेंट हम लोग एक्सपीरियंस करेंगे।
हम्म हम्म।
तो
अच्छा, एक बार हमारी ऑडियंस जानना चाहेगी कि विमेंस कॉलेज का माहौल कैसा है और यहाँ की तहजीब किस तरह की है।
आप जैसे कि जानती हैं कि यहाँ की जो AMU है, तहज़ीब व तमद्दुन का नाम है, तो WOMEN'S COLLEGE तो टॉप प्रायोरिटी पे आती ही है।
हम्म
जो भी सुनता है तो वो यही कि WOMEN'S COLLEGE तहज़ीब से ही जाना जाता है हमारा कॉलेज जो है, तो आप भी अवेयर हैं और बाकी लोग भी।
जी, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए।
शुक्रिया।
तो जैसा कि आपने देखा कि विमेंस कॉलेज जो AMU का जाना जाता है कि बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी में भी काफ़ी टाइम से रहा है, लेकिन यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो विमेंस है जो यहाँ पर चुनाव लड़ रही हैं वो काफ़ी मुखरता से बोल रही हैं, यहाँ के इश्यूज़ पे मुखरता से बोल रही हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। AMU की एक जो परसेप्शन बाहर बना हुआ है कि यहाँ पे लड़कियाँ बोलती नहीं हैं, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है, उस तरह की चीज़ों को लेकर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर लड़कियाँ बोल रही हैं, इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हैं और पूरे कैंपस में जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पर हर जगह पोस्टर्स हैं, हर जगह पूरा माहौल है, सब लड़कियाँ यहाँ पर बोल रही हैं क्या इश्यूज़ हैं उनके, क्या होना चाहिए यूनिवर्सिटी में, क्या होना चाहिए। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में देखने को मिल रही हैं। और जो एक AMU की जो तहजीब है, यहाँ पर हम जो यहाँ का कल्चर है वो हम देख सकते हैं कि जो इलेक्शन का एक डिफरेंट कल्चर होता है, डीयू से देखा जाए, जेएनयू के कंपैरिजन में देखा जाए, तो उन सब चीज़ों का जो हम कंपैरिजन यहाँ पर देख रहे हैं वो एक काफ़ी तहजीब वाला कंपैरिजन हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। हम आपको विमेंस कॉलेज और जो मेन स्टूडेंट यूनियन है AMU की, उसकी हर एक खबर हम आप तक पहुँचाते रहेंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहिए University Circle पर। धन्यवाद।